लोकसभा चुनाव के बाद बिहार बीजेपी में एक बड़ा उलटफेर होने के संकेत दिखाई दे रहे हैं। या यूँ कह लें कि सूत्रों के अनुसार से जो खबर निकल करके सामने आ रही है, उसमें कहा जा रहा है कि बिहार बीजेपी में बड़ा उलटफेर हो सकता है। जी हाँ, दरअसल लोकसभा चुनाव समाप्त होने के बाद बिहार बीजेपी अब अगले 2000 यानी कि 25 में होने वाले विधानसभा चुनाव की तैयारी में जुट गई है। इस बीच अब खबर है कि बिहार बीजेपी में बड़े बदलाव की तैयारी हो रही है। दरअसल बीजेपी में एक व्यक्ति एक पद का सिद्धांत लागू है। ऐसे में नजर सबकी जो टिकी हुई है वो है सम्राट चौधरी पर। आपको बता दें कि फिलहाल सम्राट चौधरी बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष भी हैं और बिहार सरकार में उप मुख्यमंत्री भी हैं। पिछले विधानसभा चुनाव में एनडीए को सरकार चलाने का जनादेश प्राप्त हुआ था। बाद में नीतीश कुमार की पार्टी जेडीयू के महागठबंधन में जाने की वजह से बीजेपी सरकार से बाहर हो गई थी। उस समय आपको बता दें कि बीजेपी के सामने जेडीयू और आरजेडी से एक साथ लड़ने की चुनौती सामने आ गई थी। ऐसे में बीजेपी ने पिछले साल मार्च में सम्राट चौधरी के हाथ में प्रदेश की कमान सौंप दी थी और कुशवाहा समुदाय को खुश करने की कोशिश भी की थी। ऐसे में सम्राट चौधरी के जरिए बीजेपी की नज़र कोयरी और कुर्मी वोट बैंक साधने की थी। इसी बीच अब प्रदेश की सियासत का गणित बदला है और नीतीश कुमार फिर से एनडीए के साथ आ गए हैं। एनडीए की सरकार बनी और सम्राट चौधरी को उप मुख्यमंत्री भी बना दिया गया है। बता दें आपको कि लोकसभा चुनाव में बीजेपी संगठन में बदलाव कर कोई भी जोखिम नहीं लेना चाहती थी, लेकिन अब चुनाव के बाद बड़े बदलाव की तैयारी है। अब देखा जाए तो आरजेडी जहां कुशवाहा समाज को लगातार साधने की कोशिश कर रही है, तो वहीं बीजेपी अपने जातीय समीकरण को भी दुरुस्त करना चाह रही है। ऐसे में सूत्रों के अनुसार जो खबर निकल करके सामने आ रही है वो है कि बीजेपी सभी पहलुओं पर अभी विचार कर रही है। प्रदेश बीजेपी अध्यक्ष बदलने पर भी विचार किया जा रहा है। ऐसे में कई नामों की चर्चा है। कहा जा रहा है कि बीजेपी सम्राट चौधरी को ही अध्यक्ष बनाए रखकर उप मुख्यमंत्री पद पर बड़ा बदलाव किया जा सकता है। हालांकि अभी कुछ भी कहना जल्दीबाजी होगा। सूत्रों के अनुसार से ये भी खबर है कि लोकसभा चुनाव में उम्मीद से बहुत ज़्यादा सफलता नहीं मिलने के बाद यह साफ है कि बीजेपी अगले साल होने वाले चुनाव के लिए कोई भी जोखिम नहीं लेना चाहती है। ऐसे में प्रदेश बीजेपी का कोई नया अध्यक्ष मिले तो कोई हैरानी की बात नहीं होगी और अगर उप मुख्यमंत्री पद पर भी किसी को बिठा दिया जाए सम्राट चौधरी के पद पर तो कोई भी हैरानी नहीं होगी, क्योंकि जैसी खबरें निकल करके सामने आ रही हैं कि 2025 के चुनाव से पहले बीजेपी बिहार में बड़ा बदलाव करने जा रही है। ऐसे में देखना दिलचस्प होगा कि उप मुख्यमंत्री पद पर अगर बदलाव किया जाता है तो किसे ये जिम्मेदारी सौंपी जाती है और अगर प्रदेश अध्यक्ष में बदलाव किया जाता है तो किसे कमान दिया जाता है। आपकी इस पर क्या राय है, कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा।